तैयार हो जाइए ये 120 क्वेश्चन अटेंड करने के लिए। भाग जो आपका सेकंड भाग है उस पर हम करेंगे, जिसमें से आपका जो है पहला प्रश्न पूछा जा रहा है कि चा छा जा झा अइया का उच्चारण क्या होता है। चा छा जा झा अइया का उच्चारण क्या होता है, तो इसका होता है, सभी लोग बताइए, तालव्य या तालु से। तालु व्यंजन सही है क्योंकि चाछा जाझा अइया सा और या ये तालव्य व्यंजन आते हैं। इसके बाद सा और या ये जो आपके तालव्य व्यंजन है, तो तालु से इनका उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा, तालु हो जाएगा। इसके बाद दूसरा है कि टा वर्ग उच्चारण की दृष्टि से किस प्रकार की ध्वनि कहलाती है। तो जो टा वर्ग होता है उच्चारण की दृष्टि से देखा जाए तो ये हमारे मूर्धन्य व्यंजन की बात करते हैं। टा वर्ग उच्चारण की दृष्टि से मूर्धन्य ध्वनि की बात करते हैं। व्यंजनों का वर्गीकरण मुख्य रूप से स्थान और प्रयत्न के आधार पर किया जाता है और व्यंजनों के उत्पन्न होने के स्थान से संबंधित व्यंजन को आसानी से पहचाना जाता है। तो जो टा वर्ग है यह मूर्धन्य ध्वनि कहलाती है। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा दीर्घ स्वर है? तो जो बड़ा आ दिया गया है यह हमारा दीर्घ स्वर हो जाएगा। जिन वर्णों पर अधिक जोर दिया जाता है वे दीर्घ स्वर कहलाते हैं और इनकी मात्रा दो होती है, लघु और दीर्घ में। जैसे आप किस स्वर के उच्चारण में दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है? जी हाँ, ऐसा स्वर का उच्चारण होता है जिनमें जो है दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता हो और वह कहलाता है प्लुप्त। प्लुप्त स्वर के उच्चारण में ह्रस्व स्वर से भी अधिक समय लगता है, ह्रस्व को ही दीर्घ बोला जाता है। इसका कोई चिन्ह नहीं होता है, इसलिए जिसे ओम होता है, ओम में हम लिखते हैं ना, ओ लिखते हैं और बीच में हिंदी का जो हम छः तीन बना देते हैं, हिंदी का तीन ऐसे ही आपका होता है। जो हिंदी का तीन बना लीजिए, ये आपका क्या कहलाता है, प्लुप्त स्वर। क्या है ये, उल्टा तीन बना के नीचे थोड़ा सा मोड़ देना है, ये कहलाता है प्लुप्त स्वर। वर्णमाला में स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? तो वर्णमाला में स्पर्श व्यंजन की संख्या देखा जाए दोस्तों तो टोटल आपके 25। का वर्ग होता है, चा वर्ग होता है, ता वर्ग होता है, पा वर्ग होता है। का वर्ग, चा वर्ग, ता वर्ग, पा वर्ग। का से मातक होता है, ठीक है, तो का वर्ग से लेके मा वर्ग तक हमारे व्यंजनों की संख्या होती है, जो इनकी संख्या टोटल 25 स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं। स्वर ए ऐ का उच्चारण स्थान कौन सा होता है? तो स्वर ए ऐ का उच्चारण स्थान आपका कंठ तालव्य होता है। ए ऐ बोल के देखिए, का के बाद ए ऐ का उच्चारण स्थान कंठ तालव्य हो जाता है। हिंदी शब्दकोश में का के बाद कौन सा व्यंजन दिखाई देता है? हिंदी शब्दकोश में देखा जाए का के बाद आपका छा व्यंजन दिखाई देता है। टेलीग्राम सबसे जुड़िए, फ्री में नोट्स पीडीएफ फाइल प्राप्त कीजिए। इनमें से साथ ही साथ इंस्टाग्राम फेसबुक पेज अवश्य फॉलो कर लीजिएगा और जो भी आपके प्रश्न हो इंस्टाग्राम पे हमें मैसेज कर सकते हैं। तो इनमें से कौन सी देवनागरी लिपि की वर्ण ध्वनि नहीं है? देखिए देवनागरी लिपि में मूर्धा ध्वनि, दंतोष्ठ और कंठ ध्वनि है, लेकिन जो ग्रीवा ध्वनि होती है ये देवनागरी लिपि की वर्ण ध्वनि नहीं कहलाती। ग्रीवा ध्वनि जो होती है यह देवनागरी लिपि की वर्ण ध्वनि नहीं है। बाकी मूर्धा, कंठ, दंतोष्ठ ये तीनों जो विकल्प हैं ये देवनागरी लिपि के ध्वनि है। किस व्यंजन का उच्चारण स्थान तालव्य है? तो वह व्यंजन आपका झा। चा वर्ग से लेके झा व्यंजन का उच्चारण तालु होता है। क्या वो कहलाते हैं? तालु कहलाते हैं। जिन ध्वनियों को गणना ना स्वर में की जाती है ना व्यंजन में, उसे क्या कहते हैं? जी, जिन ध्वनियों की गणना ना स्वर में ही करते हैं और ना ही व्यंजन में करते हैं, उन्हें अयोगवाह कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अयोगवाह कहा जाता है। ना तो स्वर में ना ही ये व्यंजन में आते हैं। इनमें से कौन सा शब्द तत्सम दिया गया है? तो जो पवन शब्द है ये हमारा तत्सम दिया गया है। बाकी पंख जो दिया गया है, पंख का तत्सम क्या होता है? पक्ष होता है। पकवान का पकवान होता है और पारा का पारद होता है। क्या होता है? पारद, इसका तत्सम रूप। तो यहाँ पे शुद्ध हमारा तत्सम पवन दिया गया है। अगला व्याघ्र शब्द का तत्सम रूप, तद्भव रूप बताना। जी हाँ, व्याघ्र। तो व्याघ्र का जो तद्भव रूप आपका हो जाता है बाघ। क्या हो जाएगा? बाघ यहाँ पे हो जाएगा। संस्कृत के जो शुद्ध शब्द होते हैं जो हिंदी में सीधे लिए जाते हैं तत्सम कहलाते हैं, और इन शब्दों का विकृत रूप जो होता है तद्भव कहलाता है, और व्याघ्र का तद्भव बाघ हो जाएगा।
स्रोत की दृष्टि से शब्दों को कितने भागों में बांटा जा सकता है? तो स्रोत की दृष्टि से शब्दों को जो है चार भागों में बांटा जा सकता है। तद्भव, तत्सम, देशज, विदेशज, ये चार भाग। तौलिया किस भाषा का शब्द का होता है? तौलिया जो हम डेली इस्तेमाल करते हैं, तो तौलिया जो है आपके पुर्तगाली भाषा का यह शब्द है। और पुर्तगाली भाषा के अन्य शब्द भी जैसे अलमारी, साबुन, कप्तान, तंबाकू, कमरा, बाल्टी, ये सारे पुर्तगाली शब्द हैं। इनमें से कौन सा ऊपर उपसर्ग जो है अरबी और फारसी का है? तो ना, उप, कु और पर, उप, कु, सु, सा, पर, ये उपसर्ग हिंदी के हैं, जबकि ना हो गया, इसके बाद आपका आता है ना के बाद वध हो गया, ठीक है, वध के बाद बड़ा ला हो गया, ना वध ला, ये क्या हो जाते हैं? ये अरबी या फारसी के उपसर्ग कहलाते हैं। और का जैसे काबिल एक शब्द है, काबिल, ये भी आपके अरबी और फारसी का शब्द है। और ना समझ, ना मुराद, ये भी आपके अरबी और फारसी के हैं। एन वक्त शब्द में कौन सा उपसर्ग हो जाएगा? एन वक्त में एन जो है आपका उपसर्ग हो जाएगा। एन वक्त मतलब क्या होता है? ठीक समय पर। अगला प्रश्न है, इनमें से त्रा प्रत्यय से बना हुआ शब्द कौन सा है? त्रा प्रत्यय से बना हुआ शब्द तो पितृभक्ति, जो पितृभक्ति है त्रा प्रत्यय से बना हुआ है। त्रा जो है तद्धित प्रत्यय कहलाता है। क्या कहलाता है? तद्धित प्रत्यय कहलाता है। अगला है, दासत्व में कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है? तो दासत्व में त्वा, त्वा प्रत्यय, आधा त्वा और वा, ये प्रत्यय आपका प्रयुक्त हुआ है। इसके बाद है उड्डयन का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो उड्डयन का संधि विच्छेद उत धन डयन, जहां ता में हलंत लगा हो, उत धन डयन बराबर उड्डयन की बात करते हैं। और यहाँ पे कौन सा व्यंजन संधि का यह उदाहरण हो जाएगा। दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार या परिवर्तन को क्या कहा जाता है? उसी को ही संधि कहते हैं। संधि, समास, प्रत्यय, इनके आपके परिभाषाएं भी पूछी जा सकती है। कला प्रवीण में कौन सा समास हो जाएगा? तो कला प्रवीण की बात करते हैं तो इसमें आपका तत्पुरुष समास हो जाएगा। जिस समासिक पद में दूसरे पद की प्रधानता होती, प्रवीण में इसमें प्रधानता दी गई है, तो विभक्ति चिन्ह लुप्त हो जाता है तो उसे तत्पुरुष कहते हैं। जैसे कला प्रवीण मतलब कला में प्रवीण।
राज दरबार में कौन सा समास हो जाएगा? तो राज दरबार में आपका तत्पुरुष समास हो जाएगा। राज दरबार शब्द में संबंध कारक तत्पुरुष समास है, संबंध कारक है, और इसका समास विग्रह होगा राजा का दरबार। तो यहाँ पे का के की आता है, संबंध की बात कहते हैं। उद्देश्य में कर्ता के साथ क्या रहता है? तो उद्देश्य में कर्ता के साथ और क्या रहता है ये आपको बताना है। तो हमारा कर्ता और विस्तार हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कर्ता और विस्तार। मुझे बताओ तो तुम्हारा जन्म कब और कहाँ हुआ था, वाक्य का भेद कौन सा हो जाएगा? मुझे बताओ तो तुम्हारा जन्म कब और कहाँ हुआ था, ये वाक्य का भेद हमारा कहलाएगा मिश्र वाक्य हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो कब दिया गया, कब और कहाँ, कब कहाँ हुआ था, तो ये हमारा मिश्र वाक्य हो जाएगा। पद परिचय को क्या नहीं कहा जाता है? तो पद परिचय को आपके पद संगठन नहीं कहा जाता है। जो पद परिचय होते हैं, पद परिचय को पद संगठन नहीं कहते हैं, बाकी पद निर्देशन, पद निर्णय और पदान्वय कहते हैं, लेकिन पद संगठन नहीं कहते हैं। एक ही विधेय हो उसमें क्या बोला जाता है? जिसका एक ही विधेय हो, एक ही विधेय हो जिसमें कौन सा वाक्य होगा, वह आपका सरल वाक्य होगा। जिसमें एक ही विधेय होता है वह हमारा सरल वाक्य कहलाता है। सभी चिट्ठियां डाक से भेजी गईं, इसमें कर्ता कौन सा है? तो सभी चिट्ठियां डाक से भेजी गईं, डाक इसमें कर्ता है। डाक से भेजी गई, किसके द्वारा भेजी गई? डाक से। तो यहाँ पे कर्ता हमारा क्या हो जाएगा? डाक से, तो डाक शब्द यहाँ पे कर्ता हो जाएगा। भाई भेज कौन रहा है? डाक तो भेज रहा है, तो वह कर्ता हो जाएगा। मिश्र वाक्य की पहचान करना, मिश्र वाक्य में पहचान कैसे हम करते हैं? तो मिश्र वाक्य की पहचान हमारे होगा, उसके पास जो था वह खो गया, उसके पास जो था वह खो गया। यहाँ पे देखिए आपका हलंत लगा हुआ है, बाकी किसी में नहीं लगा हुआ है, तो अलग ही आपको दिख रहा है। इनमें दो शब्द, दो वाक्यों को जोड़ा गया है। सड़कें चौड़ी बनाई गई है, इसमें चौड़ी का शब्द क्या है? सड़कें कैसे बनाई गई हैं? चौड़ी बनाई गई हैं, तो चौड़ी यहाँ पे क्या हो जाएगा? पूरक हो जाएगा। वाक्य में प्रयुक्त जो चौड़ाई है, चौड़ी है, वह एक हमारा पूरक कहला जाएगा। इनमें से कौन सा वाक्य सरल वाक्य नहीं है? देखिए आप सभी लोग जानते हैं कि लड़का दौड़ता है, बंदर पेड़ पर चढ़ रहे थे, मैंने लड़के को बुलाया, ये तीनों सरल वाक्य हैं। लेकिन इस मेले का उद्देश्य है कि व्यापार में वृद्धि हो, यहाँ पे की दे दिया गया, तो ये तो सरल वाक्य नहीं हो रहा आपका। रचना के आधार पर वाक्य तीन प्रकार के होते हैं।
जिन वाक्यों में केवल एक ही उद्देश्य होता है, एक ही विधेय होता है, सरल वाक्य होता है। और जिन वाक्यों में दो या दो से अधिक सरल वाक्य या योजक चिन्ह होते हैं, संयुक्त वाक्य होता है। जैसे उसने परिश्रम किया किंतु सफलता नहीं मिली। इसमें योजक चिन्ह क्या होता है? संयुक्त वाक्य हम कैसे पहचानते हैं संयुक्त वाक्य है? तो संयुक्त वाक्य की पहचान है और, फिर भी, नहीं तो, किंतु, अतः, परंतु, ठीक है, ये सारे पहचान होते हैं। तीसरा होता है मिश्र वाक्य। इसके लिए पहचान क्या होता है कि मैं जानता हूं कि तुम्हारे पास किताब नहीं है, जो की शब्द लग गया। या इस मेले का उद्देश्य है कि व्यापार में वृद्धि हो, यह हमारा मिश्र वाक्य कहला जाएगा। अगला प्रश्न है कि जिस वाक्य में साधारण और मिश्र वाक्य का मेल संयोजक अव्ययों द्वारा होता है उसे क्या कहते हैं? उसे ही दोस्तों संयुक्त वाक्य कहा जाता है। जिन वाक्य में साधारण और मिश्र वाक्य का मेल संयोजक अव्ययों द्वारा होता है उसे संयुक्त वाक्य कहते हैं। अगला प्रश्न है, तुम कहाँ जा रहे हो वाक्य का प्रकार स्पष्ट करना है। तुम कहाँ जा रहे हो मतलब यहाँ पे प्रश्नवाचक वाक्य हो जाए। यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह ही लगा हुआ है तो इसमें तो कोई दुविधा नहीं होगी आपको। जयशंकर प्रसाद की प्रथम कहानी कौन सी है? जयशंकर प्रसाद की प्रथम कहानी आपकी ग्राम। क्या हो जाएगी प्रथम कहानी? ग्राम है। जयशंकर द्वारा अन्य भी कहानियां जैसे छाया, आकाशदीप, आंधी, इंद्रजाल, प्रतिध्वनि, ये सारे इनकी रचनाएं, लेकिन ग्राम इनकी पहली प्रथम कहानी है। साहित्य अकादमी द्वारा पुरस्कृत रचना ताप के ताए हुए दिन किसके हैं? तो साहित्य अकादमी द्वारा पुरस्कृत रचना ताप के ताए हुए दिन ये किसकी है? त्रिलोचन। हिंदी के विख्यात साहित्यकार त्रिलोचन द्वारा रचित एक कविता संग्रह है। इस रचना के लिए इन्हें जो है दोस्तों आपके 1981, जी हाँ, 1981 में जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था त्रिलोचन जी को। जाग पड़ता नेत्र देख बड़े बड़े, हीरकों में गोल नीलम है जड़े, इनमें कौन सा अलंकार है? तो जाग पड़ता नेत्र देख बड़े बड़े, हीरकों में गोल नीलम है जड़े, इनमें कौन सा अलंकार होगा? इसमें आपका वस्तु प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा। जब किसी पद में एक वस्तु में दूसरी वस्तु की संभावना प्रकट की जाती है वहां वस्तु प्रेक्षा अलंकार माना जाता है और इसे स्वरूपोत्प्रेक्षा अलंकार भी कहा जाता है। स्वरूपोत्प्रेक्षा अलंकार, इसको वस्तु प्रेक्षा की बात करते हैं। नो डाउट सभी लोग समझ गए हैं। कितनी नाव में कितनी बार के रचनाकार कौन है? तो कितनी नाव में कितनी बार के रचनाकार कहलाते हैं धर्मवीर भारती।
क्या हो जाएगा? कितनी नाव में कितनी बार के रचनाकार हो जाएंगे? धर्मवीर भारती होंगे या कोई और होगा? सभी लोग बताइए। यहाँ पे मिसप्रिंट है, धर्मवीर भारती नहीं होगा, ना ही रघुवीर होगा, ना चौधरी जी हैं, ना, ना कोहली जी हैं। तो कितनी नाव में कितनी बार रचना के रचयिता सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी। चिंता, विपकता, बावरा, अहेरी, ये सारी इनकी रचनाएं हैं अपने अपने अजनबी। तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की बात करते हैं, सही हो ऑप्शन होगा। निहार किसकी रचना है दोस्तों? तो निहार जो है आपके महादेवी वर्मा द्वारा लिखित एक रचना है। रश्मि, नीरजा, दीपशिखा इनकी अन्य भी रचनाएं हैं महादेवी वर्मा की। संस्कृत की चार अध्याय किसकी रचना? संस्कृत के चार अध्याय तो हम बात करेंगे रामधारी सिंह दिनकर की बात करेंगे, रचना है इनकी रचनाएं हैं कुरुक्षेत्र, रश्मिरथी, उर्वशी, परशुराम की प्रतिज्ञा, हाहाकार इनकी अन्य रचनाएं हैं। हिम किरीटिनी किसकी रचना है? सभी लोग बताइए। तो हिम किरीटिनी जो है आपके माखनलाल चतुर्वेदी जी की रचना है। हिम तरंगिणी, युग चरण, समर्पण, ये सारी इनकी अन्य रचनाएं हैं। साहित्य जनता की चित्रवत का संचित प्रतिबिंब होता है, यह किसका प्रसिद्ध कथन है? तो ये दोस्तों आपके रामचंद्र शुक्ल जी का प्रसिद्ध कथन हो जाता है। एक कहानी यह भी आत्मकथा के रचनाकार कौन है? एक कहानी यह भी आत्मकथा के रचनाकार मन्नू भंडारी जी हैं और इनकी अन्य रचना भी है मैं हार गई, एक प्लेट सैलाब, आंखों देखा झूठ, इनकी अन्य रचनाएं हैं मन्नू भंडारी जी की। समय सरगम उपन्यास किसकी कृति है? समय सरगम जो उपन्यास है यह कृष्णा सोबती की कृति हो जाती है और इनकी अन्य जो उपन्यास है वह है सूरजमुखी और जिंदगी नामा इनकी अन्य जो उपन्यास है। भारत भारती पुरस्कार 2014 किस साहित्यकार को मिला? तो वह काशीनाथ सिंह, प्रसिद्ध कथाकार जो काशीनाथ सिंह है, इनको 2014 में भारत भारती पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। फिर भी कुछ रह जाएगा कृति के रचनाकार कौन है? फिर भी कुछ रह जाएगा विश्वनाथ तिवारी जी की रचनाकार है। विश्वनाथ तिवारी जी गोरखपुर से प्रकाशित होने वाली दस्तावेज नामक साहित्यिक त्रैमासिक पत्रिका के संस्थापक और संपादक हैं।
दोस्तों कामायनी के रचनाकार कौन है? कामायनी सभी लोग जानते हैं। कामायनी छायावादी युग का सर्वोत्तम हिंदी एक महाकाव्य है और जयशंकर प्रसाद का नाम आता है। जयशंकर प्रसाद की यह अंतिम काव्य रचना थी जो 1936 ईस्वी में, 1936 ईस्वी में यह प्रकाशित हुई थी। भोर का तारा एकांकी के लेखक कौन है? तो भोर के तारा एकांकी के लेखक जगदीश चंद्र माथुर जी हैं। और ये कब प्रसारित, प्रकाशित हुई थी? 1946 ईस्वी में इसे प्रकाशित किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सी रचना तुलसीदास जी की नहीं? रामचरितमानस, गीतावली, श्री कृष्ण गीतावली, ये तीनों रचनाएं तुलसीदास की है, लेकिन भक्तमाल, भक्तमाल के रचयिता नाभादास या नाभा जी हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी रचना नागार्जुन जी की नहीं? तो रतिनाथ की चाची, बाबा बटेसरनाथ, इमतरिया, ये तीनों रचनाएं नागार्जुन जी की है, लेकिन दादा कामरेड ये नागार्जुन जी की रचना नहीं है। दादा कामरेड यशपाल का पहला उपन्यास था। किसका? यशपाल जी का पहला उपन्यास था। हिंदी साहित्य की भूमिका के लेखक कौन है? हिंदी साहित्य की भूमिका के लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। और ये कब लिखी गई? 1940 ईस्वी में लिखी गई थी। रचनाकार और रचना का कौन सा युग्म सही नहीं है, यह हमें बताना। तो तुलसीदास रामचरितमानस बिल्कुल सही बात है, कुतबन, मृगावत, जायसी, पद्मावत तीनों सही है, लेकिन मंझन चित्रावली ये आपका गलत दिया गया, क्योंकि मंझन चित्रावली सहयोग नहीं। चित्रावली की रचना उस्मान ने की थी। किसने की थी? उस्मान ने किया था, ना कि चित, ना कि मंझन ने। और उस्मान शाह निजामुद्दीन चिश्ती की शिष्य परंपरा में हाजी पावन के ये शिष्य थे। किसके थे? हाजी पावन के। कछुआ धर्म और मरेसिस मोहि कुठाव किसकी रचना है? कछुआ धर्म और मारे से मोहि कुठाव ये किसकी रचना है? तो यह रचना आपके चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी की रचना हो जाती है। कछुआ धर्म और मारस मोठी कुठाव।
अगला है, निर्मला उपन्यास के लेखक कौन है? तो निर्मला उपन्यास के जो लेखक कहलाते हैं मुंशी प्रेमचंद जी। ये हिंदी उपन्यास है। इसका प्रकाशन जो हुआ था 1927 में हुआ था निर्मला उपन्यास का। और ये दहेज प्रथा पर अनमोल विवाह को आधार बनाकर यह उपन्यास लेखन जो है आरंभ किया गया था, तो दहेज प्रथा से संबंधित है। हुंकार काव्य संग्रह के रचयिता कौन है? हुंकार काव्य, तो हुंकार की जब भी बात की जाती है रामधारी सिंह दिनकर का नाम आता है। हुंकार काव्य संग्रह इन्हीं की रचना है, रामधारी सिंह दिनकर जी की। ज्ञानदीप किसकी रचना है? तो ज्ञानदीप आपके शेख नबी जी की रचना कहलाती है। सी आ वाला ऑप्शन जो दिया गया है वह ऑलरेडी सही हो जाएगा। रामचंद्रिका की रचना किसने की है? तो रामचंद्रिका की रचना जो है आपके केशवदास जी ने की है और यह रीतिकाल के आचार्य कहलाते हैं केशवदास जी। और इस महाकाव्य में कुल जो छंदों की संख्या है वह सत्रह सौ सत्रह है। जी हाँ, इसमें कितने छंद का प्रयोग किया गया? सत्रह सौ सत्रह छंद है। इस महाकाव्य में राम की कथा का वर्णन है, फिर भी यह भक्ति प्रधान ग्रंथ न होकर काव्य प्रधान ग्रंथ है। जयशंकर प्रसाद जी की पहली कहानी कौन सी है? तो प्रसाद जी की जो पहली कहानी है वह है ग्राम। हमें बताया भी था कि ठीक है, ग्राम इनकी पहली कहानी है। और इसके बाद अगला प्रश्न देख लेते हैं। सीता वनवास से संबंधित एक काव्य रचना कौन सी थी? तो सीता वनवास से संबंधित एक जो काव्य रचना थी वह आपके प्रवाद पर्व जी की रचना थी। यह नरेश मेहता द्वारा एक रचित है। समानाधिकरण शब्दों के मध्य में किस विराम चिन्ह का प्रयोग होता है? तो इसमें दोस्तों आपके जो समानाधिकरण शब्द होते हैं उनमें अल्प विराम का प्रयोग होता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्नवाचक और विस्मयादिबोधक को छोड़कर सभी वाक्यों के अंत में क्या प्रयुक्त होता है? तो प्रश्नवाचक और विस्मयादि शब्दों को वाक्यों को छोड़ दिया जाए तो सभी वाक्यों में अंत में आपके पूर्ण विराम का प्रयोग होता है, पूर्ण विराम का।
इनमें से कौन सा तरु का पर्यायवाची नहीं? तो हमें मालूम होना चाहिए तरु का पर्यायवाची वृक्ष, बिटप, द्रुम होता है, लेकिन पग नहीं होता। ठीक है, पग के, पग का क्या होता है? पैर या पांव, ठीक है, ये कहलाते हैं, तो पग आपका नहीं होगा। निम्नलिखित में से गाय का पर्यायवाची शब्द नहीं, गाय का पर्यायवाची बताइए। तो गाय का पर्यायवाची कपिला, धेनु, गौ है, लेकिन आपका अम्बु नहीं है। ठीक है, धेनु, गौरी, गावी, हिंदू माता, सुरभि, दोग्धी, ठीक है, ये सारे इनके कहलाते हैं, लेकिन अम्बु आपकी नहीं कहलाती। असीम शब्द का विलोम कौन सा होगा? तो असीम शब्द का विलोम होता है ससीम। और अनंत का विलोम अंत हो जाएगा, अंबर का विलोम धरा हो जाएगा, और आकाश का विलोम क्या हो जाएगा सब बताइए। आकाश का विलोम, विलोम जो होगा वह अनवकाश हो जाएगा। अवकाश, सॉरी आकाश नहीं अवकाश लिखा है, तो यहाँ पे अनवकाश हो जाएगा, अनवकाश हो जाएगा। अगला दिया गया है वंद का विलोम क्या होगा? तो वंद का विलोम निंद हो जाएगा। और दंड मतलब क्षमा, दंड का क्या होगा? क्षमा होगा। और वंदनीय का क्या हो जाएगा? निंदनीय हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न निर्देशन दिया गया है चौरानवे पंचानवे के लिए। यहाँ पे क्या निर्देशन दिया गया है? असमार्थक शब्द का चयन करना है। तो चलिए असमार्थक शब्द का चयन कीजिए। इसमें चौरानवे में असमार्थक शब्द कौन है? तो मृत्यु यहाँ पे असमार्थक हो जाएगा। जन्म, उगना, उत्पादन, उदय होना, निकल आना, पैदा होना, प्रकट होना, ये समानार्थक शब्द है, लेकिन मृत्यु आपका असमार्थक शब्द हो जाए। इसके बाद पांचवें देखिए वीर, निडर, सूर, डरपोक, इनमें से कौन सा समार्थक है? तो वीर, निडर, सूर, निर्भय, दिलेर, ये सार्थक है। जो डरपोक हो गया, कायर हो गया, बुद्धिजिल हो गया, ये सारे कौन से शब्द हो जाएंगे? ठीक है, असमार्थक शब्द यहाँ पे डरपोक हो जाएगा।
अगला जो प्रश्न है बहुत ही इंटरेस्टेड प्रश्न है कि इनमें से कौन सा शब्द अरुण शब्द का अर्थ नहीं है, सभी लोग बताइएगा। तो अरुण शब्द का अर्थ आपका कर्ण नहीं होता है, बाकी गरुण होता है, केसर होता है, सिंदूर होता है, ठीक है। अगला, इनमें से कौन सा शब्द घट शब्द का अर्थ नहीं होगा? तो घट शब्द का अर्थ होता है मन, शरीर, घड़ा। क्या होता है? मन, शरीर, घड़ा, और घट का अर्थ समूह आपका नहीं होता है। जिस पर हमला ना किया गया हो, इस वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द में कौन सा होगा? जिस पर हमला ना किया गया हो तो वह कहलाता है अनाक्रांत। जबकि आक्रामक और आक्रांता का अर्थ पर हमला करने वाला या हमला के लिए तैयार होने वाले से है। और अयोध्या का अर्थ होता है जिस, अयोध्या का अर्थ क्या है? जिसको युद्ध में हराया ना जा सके उसको अयोध्या कहते हैं। स्पर्शजन्य बीमारी के लिए इनमें से उपयुक्त शब्द कौन सा होगा? तो स्पर्शजन्य बीमारी के लिए उपयुक्त जो शब्द हो जाता है वो हो जाए संक्रामक, छुआछूत बीमारी से कहते हैं। स्पर्शजन्य बीमारी है जो छूने से फैलती है, इसे हम संक्रामक बीमारी कहते हैं। अर्श पर होना मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? तो अर्श पर होना मुहावरे का अर्थ है अपने को बहुत बड़ा समझना। आदमी पानी का बुलबुला है, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या हो जाएगा? इसका अर्थ होगा मनुष्य जो जीवन है वह नश्वर है। नाक दबाने से मुंह खुलता है, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या हो जाएगा? तो नाक दबाने से मुंह खुलता है मतलब कठोरता से कार्य सिद्ध होता है। अगला है पांच की दुहाई मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? तो पांच, पंच की दुहाई, सॉरी पंच की दुहाई मुहावरे का सही अर्थ सहायता की पुरस्कार। पान खिलाना मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? पान खिलाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा सभी बताइए। सगाई करना। इसके बाद जो अगला प्रश्न है कि अस्सी की आमद नब्बे खर्च, अस्सी की आमद लेकिन नब्बे खर्च, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या हो जाएगा? तो इस लोकोक्ति का अर्थ हो जाएगा आय से अधिक खर्च होना। अस्सी आय है और नब्बे खर्च हो रहा है।
दाम संवारे काम, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या हो जाएगा? तो दाम संवारे काम मतलब पैसा सब काम करता है। ठीक है, अगला 107 क्रमांक से 111 तक आपके गद्यांश से संबंधित प्रश्न रहेंगे और इस गद्यांश जो रहेगा स्वतंत्रता संग्राम मनुष्य में उत्तम और स्पृहणीय विशेषता पैदा करता है और भारतीय स्वतंत्रता संग्राम भी इसका अपवाद नहीं है। महात्मा गांधी के नेतृत्व में यह युद्ध बिना किसी ईर्ष्या द्वेष तथा खून खराबे के लड़ा गया था। तो गांधी जी से संबंधित है सत्याग्रह से। आइए प्रश्न की बात करते हैं, किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। उपयुक्त गद्यांश में लेखक ने मुख्य रूप से क्या बताया है? जिस गद्यांश में लेखक ने बताया है कि महात्मा गांधी के नेतृत्व में राष्ट्रीय आंदोलन कैसा था, इस बारे में बताया गया है। अगला कि उपयुक्त गद्यांश के लेखक का उद्देश्य क्या है? तो लेखक का उद्देश्य है कि धार्मिक आस्थाओं और सद्व्यवहार को बढ़ावा देना। धार्मिक जो आस्थाएं होती हैं और जो व्यवहार होते हैं उनको बढ़ावा देना इनका उद्देश्य है। धर्मनिरपेक्षता से अभिप्राय क्या होता है? तो धर्मनिरपेक्षता से अभिप्राय होता है सभी धर्मों का आदर करना। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। कैसे माना जाए कि हमारा स्वतंत्रता संग्राम जनतांत्रिक था? क्योंकि इसमें सभी जातियां, वर्ग, धर्म को लोगों को भाग लिया था, इसलिए इसमें पहला ऑप्शन जो सही हो जाएगा। उपयुक्त गद्यांश में प्रयुक्त स्पृहणीय शब्द का अर्थ क्या हो जाता है? तो इसमें हो जाता है प्राप्त करने योग्य, चाहने योग्य, वांछनीय, यह भी हो सकता है। अधिसूचना के संदर्भ में कौन सा कथन गलत दिया गया है? अधिसूचना, तो अधिसूचना के संदर्भ में प्रेषक का उल्लेख होता है, यह हमारा कथन जो है गलत दिया गया है। बाकी समानता है, यह गजट में प्रकाशित होता है। अधिसूचना यह राष्ट्रपति अथवा राज्यपाल की ओर से जारी की गई मानी जाती है, इसे विज्ञप्ति भी कहा जाता है अधिसूचना को। लेकिन अधिसूचना एक प्रेषक का उल्लेख होता है, यह गलत दिया गया है। अपने कार्यालय से अनुभव प्रमाण पत्र लेने के लिए किसे आवेदन पत्र लिखेंगे? तो अपने कार्यालय से अनुभव प्रमाण पत्र लेने के लिए किसे आवेदन पत्र लिखेंगे? तो व्यवस्थापक महोदय। अपने कार्यालय ऑफिस से अनुभव प्रमाण पत्र लेने के लिए व्यवस्थापक महोदय को आवेदन पत्र लिखा जाएगा।
दैनिक हिंदुस्तान में संवाददाता के पद के लिए किसे आवेदन पत्र लिखेंगे? तो संपादक महोदय को आवेदन पत्र लिखेंगे। बस स्टैंड के पास आवारा लड़कों के व्यवहार को बताते हुए तथा उनके खिलाफ छेड़छाड़ी के विरुद्ध एफआईआर दर्ज करवाने के लिए किसे आवेदन पत्र लिखेंगे? तो थाना अध्यक्ष महोदय जी को जो है आवेदन पत्र लिखेंगे, थाना अध्यक्ष महोदय जी। इनमें से कौन से कवि अष्टछाप से सम्मिलित नहीं है? तो गोविंद स्वामी, सूरदास, छीत स्वामी, ये तीनों अष्टछाप में सम्मिलित हैं, लेकिन हरिदास जो है आपके अष्टछाप में सम्मिलित नहीं है। और भी है कृष्णदास, गोविंद स्वामी, छीत स्वामी, चतुर्भुज दास, सूरदास, ठीक है, परमानंद दास, ये सारे आपके अष्टछवि के। किस रचना के बारे में प्रसिद्ध है कि इसे पढ़ने के लिए बहुत से लोगों ने हिंदी सीखी, और वह आपकी है चंद्रकांता। चंद्रकांता देवकी नंदन खत्री द्वारा रचित एक लोकप्रिय तिलस्मी उपन्यास है, जिसके बारे में कहा जाता है इसे पढ़ने के लिए बहुत से लोगों ने हिंदी सीखी और इस पर आधारित एक टीवी सीरियल चंद्रकांता भी बना हुआ है, जो हम पहले इसके पहले जो प्रैक्टिस सेट किया था, पेपर किया था, उसमें बताया भी था। तो सुजात भगत, आलग आलग आलग्योझी, गृहदाह, नशा माता का हृदय, ये सब किसकी विधि रचनाएं हैं? तो ये सब दोस्तों आपकी कहानी। सुजान भगत, आलग्योझी, गृहदाह, नशा माता हृदय, ये सब हिंदी गद्य की कहानी विधा की रचनाएं हैं। अरुण कमल की किस कृति के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ है? अरुण कमल की किस कृति के लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो नए इलाके में। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी भाषा द्रविड़ भाषा नहीं है? देखिए मलयालम, तेलुगु, तमिल, ये तीनों जो है द्रविड़ भाषा है। मतलब ये जो भाषाएं हैं द्रविड़ परिवार की भाषाएं हैं, जबकि आपकी सौराष्ट्र हो गई, ये द्रविड़ भाषा की परिवार नहीं है।
यह एक गुजराती एक बोली है। सौराष्ट्र क्या है? एक गुजराती बोली है। तो बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न स्क्रीन पर दिया गया है कि इनमें से कौन सी भाषा द्रविड़ परिवार की भाषा है? उड़िया, बांग्ला, असमिया या कन्नड़। तो इनमें से द्रविड़ परिवार की भाषा कौन सी कहला जाती है? कौन सी भाषा द्रविड़ परिवार की है? तो वह होगी कन्नड़ दोस्तों। कन्नड़ द्रविड़ परिवार की भाषा है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। आम के पत्ते किसकी रचना है जिसके रचनाकार को व्यास सम्मान भी मिला है? आम के पत्ते। तो आम के पत्ते जो दोस्तों वह रामदरस मिश्र जी की रचना है और इस रचना पर व्यास सम्मान प्रदान किया गया है राम दरस मिश्र जी को। अगला प्रश्न है, हिंदी में साहित्य अकादमी पुरस्कार सर्वप्रथम किस साहित्यकार को मिला था? हजारी प्रसाद द्विवेदी, भारत भूषण अग्रवाल, राहुल सांकृत्यायन या माखनलाल चतुर्वेदी। हिंदी में साहित्य अकादमी पुरस्कार सर्वप्रथम किस साहित्यकार को मिला था? वह माखनलाल चतुर्वेदी। साहित्य अकादमी पुरस्कार 1955, 1955 में प्रारंभ हुआ। 1955 का साहित्य अकादमी पुरस्कार जो कि प्रथम पुरस्कार माखनलाल चतुर्वेदी जी को उनकी रचना हिम तरंगिणी के लिए प्रदान किया गया था। किसी रचना के लिए? हिम तरंगिणी के लिए इनको मिला था। द्वैताद्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य कौन माने जाते हैं? तो द्वैताद्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य जो माने जाते हैं वह आपके निम्बार्क आचार्य निम्बार्काचार्य जी हैं। इनके द्वारा चलाए गए संप्रदाय को निम्बार्क संप्रदाय भी कहते हैं। निम्बार्क संप्रदाय को हंस संप्रदाय तथा सनकादि संप्रदाय भी कहा जाता है। तो निम्बार्क को हंस संप्रदाय भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, पंजाबी भाषा का उद्भव किस अपभ्रंश से माना जाता है? पैशाची अपभ्रंश, शौरसैनी, अर्धमगधी या ब्राचड़ अपभ्रंश। तो पंजाबी भाषा का उद्भव किस अपभ्रंश से माना जाता है? तो वह हो जाएगा पैशाची अपभ्रंश। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। पथ के साथी किस विधा की रचना है? तो पथ के साथी जो है आपकी रेखा चित्र विधा की रचना है। यह महादेवी वर्मा द्वारा जो रचित है पथ के साथी। किस कृति के लिए गिरिराज किशोर को साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो गिरिराज किशोर जी को जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार जो जिस कृति के लिए प्राप्त हुआ है वह कृति है ढाई घर। ढाई घर रचना के लिए गिरिराज किशोर को साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था।
चित्र मुग्दल को उनकी किस कृति के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया है? वह post box number 203, post box number 203 Nala Sopara के लिए चित्रा मुग्दल को साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यह कृति हमारे समाज के खास किन्नर तबके आधार पर लिखी गई है और जिसकी ज़्यादतियों और अजीबोगरीब हरकतों से हम अमूमन दो चार होते हैं, पर उनकी जीवन शैली हमारे लिए रहस्य है एक। पोस्ट बॉक्स नंबर 203। इनमें से किसे अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है? जी हाँ, अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा जाता है? और वह स्वयंभू। स्वयंभू को अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है और इनके पिता का नाम मारूत देव था और माता का नाम पद्मिनी था। इनमें से खड़ी बोली हिंदी के पहले कवि कौन है? तो खड़ी बोली हिंदी के पहले कवि यहाँ पे बताना है आपको, वह कौन है? तो वह आपके अमीर खुसरो। खड़ी बोली हिंदी के पहले कवि अमीर खुसरो जी हैं। वे पहेलियाँ एवं मुकरियों के लिए जाने जाते हैं। तो पहेलियाँ और किसके लिए? मुकरियों के लिए अमीर खुसरो जाने जाते हैं। इनमें से खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? भक्ति सागर, प्रिय प्रवास, प्रेम सागर, सुख सागर। तो खड़ी बोली का, जी हाँ, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य बताइए, और वह आपका है प्रिय प्रवास। प्रिय प्रवास अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध द्वारा रचित खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है। और अयोध्या हरिऔध, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की जो अन्य रचनाएं हैं जैसे चुभते चौपदे, पद्म प्रसून, रस कलश, ये सारी किसकी रचना है? हरिऔध की रचना है। इनमें से कौन सी भाषा जो है भारोपी भाषा परिवार की शाखा है? और वह कहलाती है आर्मीनी। आर्मीनी भाषा भारोपी भाषा परिवार की शाखा है। यह भाषा मेसोपोटामिया तथा काकेशस पर्वत की मध्यवर्ती घाटियों और काले सागर के दक्षिण पूर्वी प्रदेशों की यह बोली बोली जाती है अर्मीनी। श्रीलाल शुक्ल को किस उपन्यास के लिए कई सारे पुरस्कार प्राप्त हुए हैं? तो श्रीलाल शुक्ल जी को जिस उपन्यास के लिए कई सारे पुरस्कार प्राप्त हुए हैं वह उपन्यास आपका कौन सा कहला जाता है? सभी लोग बताइए। तो वह उपन्यास है आपका राग, राग दरबारी। कौन सा उपन्यास है आपका? राग दरबारी उपन्यास है।
राग दरबारी उपन्यास के लिए कई सारे पुरस्कार प्राप्त हुए हैं। उपन्यास जो है गांव की कथा के माध्यम में से जो है आधुनिक भारतीय जीवन की मूलहीनता को सहजता और निर्ममता से अनाकृत करता है। तो राग दरबारी की बात करेंगे। निबट्ठा इनमें से किसकी उपकला बोली है? निबट्ठा, तो निबट्ठा इनमें से किसकी उपकला बोली हो जाएगी? सभी लोग बताइएगा। जी हाँ, निबट्ठा की बात करेंगे तो निबट्ठा जो है किसकी उपबोली है? बघेली की उपबोली कहलाती। बघेली की उपबोली आपकी निबट्ठा है। संत सींगा की भाषा क्या थी? तो संत सीगा की जो भाषा थी वह थी निमाणी, क्योंकि संत सीगा जी जो है मध्य प्रदेश के निमाड़ के एक प्रसिद्ध संत थे। उन्हें पशु रक्षक देव के रूप में भी पूजा जाता है। तो संत सींगा की भाषा निमाणी थी। आग और राग का कवि किसे कहा जाता है? तो आग और राग के कवि किसे कहा जाता है सभी लोग बताइएगा। तो रामधारी सिंह दिनकर जी को। रामधारी सिंह दिनकर को आग और राग का कवि कहा जाता है। इनकी रचनाएं परशुराम की प्रतीक्षा, उर्वशी और रश्मिरथी आदि हैं। पाली भाषा के सर्वप्रथम वैयाकरण कौन है? तो पाली भाषा के सर्वप्रथम जो वैयाकरण कहलाते हैं वह आपके कच्चायन। जी हाँ, कच्चायन पाली भाषा के सर्वप्रथम वैयाकरण है। वह बुद्ध भगवान के दस शिष्यों में से एक परम रिद्धिमान शिष्य थे आपके कच्चायन। बनाफरी इनमें से किस बोली की उपबोली है? बनाफरी, तो बनाफरी जो है दोस्तों बुंदेली की उपबोली कहलाती है। ना कौरवी की है, ना बघेली की, ना ही ब्रज की। तो इनमें से कोई नहीं, डी ऑप्शन होगा, क्योंकि जो बनाफरी कहलाती है किसकी उपबोली कहलाती है? तो ये जो है बुंदेली, बुंदेली की उपबोली है आपकी बनाफरी, इसलिए इनमें से कोई नहीं, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास किसने लिखा है? Rajkumar Verma, sorry Ram Kumar Verma, doctor Nagendra, Rahul Sankrityayan, ये महावीर प्रसाद द्विवेदी जी। हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास, तो हम बात करेंगे राम कुमार वर्मा। डॉक्टर नगेंद्र की अगर बात करते हैं तो हिंदी साहित्य का इतिहास और हिंदी साहित्य का इतिहास रामचंद्र शुक्ल की बात करते हैं, ठीक है, लेकिन आलोचनात्मक इतिहास की बात की जाती है रामकुमार वर्मा की। मंगलेश डबराल को किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ है? किसकी बात करेंगे? मंगलेश डबराल। तो हम बात करेंगे हम जो देखते हैं। हम जो देखते हैं कि रचना पर मंगलेश उबराल को साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यह उनके द्वारा रचित एक कविता संग्रह है और इनके द्वारा रचित अन्य काव्य भी संग्रह हैं, जैसे नए युग में, नए युग में शत्रु, आवाज़ भी एक जगह, पहाड़ पर लालटेन, घर का रास्ता, हम जो देखते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने तुलसी के प्रमाणिक ग्रंथों की संख्या कितनी मानी है? दस, आठ, ग्यारह, बारह। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने तुलसी के प्रमाणिक ग्रंथों की संख्या जो मानी है वह दोस्तों है बारह। कितने हो जाएंगे? बारह मानी है। अगला प्रश्न है, गिरिजा कुमार माथुर कृत मैं वक्त के हूँ सामने के लिए कौन सा पुरस्कार हुआ? तो गिरिजा कुमार माथुर का एक कृत है कि मैं वक्त के हूँ सामने, इसके लिए उन्हें कौन सा पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो इसके लिए गिरिजा कुमार माथुर के लिए जो पुरस्कार प्राप्त हुआ है वह है साहित्य अकादमी पुरस्कार। गिरिजा कुमार माथुर को उनकी रचना वक्त के हूँ मैं सामने के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वीर रस इनमें से कौन से गुण की प्रधानता रहती है? तो जब भी वीर रस की बात की जाती है तो ओज की बात करते हैं। वीर रस की स्थायी भाव उत्साह है तथा ओज इसका प्रमुख गुण है और प्रसाद और माधुर्य श्रृंगार रस इसके गुण है। जैसे खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, बुंदेलों के मुख हमने सुनी कहानी थी। ठीक है, तो यहाँ पे ओज की बात करते हैं। अगला है, अन्याय सहकर बैठे रहना यह महादुष्कर्म है, न्यायार्थ के अपने बंधु को भी दंड देना धर्म है। इस तत्व पर ही कौरवों से पांडवों का रण हुआ, जो भव्य भारतवर्ष के कल्पांत का कारण हुआ। इनमें कौन सा छंद होता है? तो इनमें जो छंद हो जाएगा वह आपका होगा हरिगीतिका। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले चमत्कार को अलंकार कहते हैं। यह अर्थ द्वारा ही हमें बताता है। लेकिन यहाँ पे अगर छंद की बात करें तो दिए गए पद्यांश में हर गीत का छंद है। यह एक सममात्रिक छंद होता है, यह 28 मात्राओं वाला छंद होता है। 16 और 12 मात्राओं पर इसमें यति होती है। कितने होता है? 28 मात्राओं वाला यह छंद होता है हरिगीत का। अगला जो प्रश्न है जो ऑलरेडी आपकी स्क्रीन पर है कि अलंकार के संदर्भ में कौन सा कथन सही दिया गया है। देखिए दोस्तों, अलंकार के संदर्भ में देखा जाए कि तात्पर्य मात्र के भेद से शब्द और अर्थ दोनों की पुनरुक्ति को लाटानुप्रास कहते हैं। श्लिष्ट पदों के अनेक अर्थों का कथन श्लेष अलंकार है। भिन्नार्थ अर्थात निरर्थक स्वर व्यंजन समुदाय की आवृत्ति को यमक कहते हैं। डी ऑप्शन उपरोक्त सभी, तो उपरोक्त सभी ऑप्शन हमारा सही होगा। ये तीनों जो हैं अलंकार के संदर्भ में कथन सही दिए गए हैं, इसलिए डी ऑप्शन का हम चयन करेंगे। इसके बाद हम बात करते हैं आपके अगले प्रश्न की कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? 26 जनवरी, 15 अगस्त, 14 सितंबर, 10 जनवरी। तो हिंदी दिवस की अगर बात करते हैं तो विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो 10 जनवरी। जी हाँ, विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाया जाता है, जबकि राष्ट्रीय हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाया जाता है। अगर राष्ट्रीय हिंदी दिवस आता है तो वह 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है। निम्नलिखित में से किस भाषा को बानवे संविधान अधिनियम 2003 के तहत संविधान की आठवीं अनुसूची में नहीं शामिल किया गया है? तो बानवे संविधान संशोधन 2003 के अंतर्गत आठवीं अनुसूची में जो है तमिल को शामिल किया गया था और आठवीं अनुसूची में भारतीय भाषाओं को स्थान दिया गया है। सभी लोग बताइए। तो बानवे संविधान संशोधन 2003 के अंतर्गत आठवीं अनुसूची में तमिल को शामिल किया गया था। यहाँ पे प्रश्न कर रहा अनुसूची में नहीं शामिल किया गया, तो यहाँ पे हमारा क्या ऑप्शन होगा सभी लोग बताइए। यह प्रश्न आपके लिए दिया जा रहा है। तमिल इसका सही होगा या नहीं होगा ये आपको कमेंट करके बताना है, क्योंकि इस पर डाउट है तो कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेख मिलता है कि हिंदी का विकास करना भारत सरकार का दायित्व है?
तो हम बात करेंगे अनुच्छेद 351। संविधान के भाग 17 के अनुच्छेद 343 में हिंदी को राजभाषा घोषित किया गया था तथा अनुच्छेद 351 351 में हिंदी के विकास के दायित्व भारत सरकार पर प्रभावित किया गया। अगर यह आता है कि संविधान के हिंदी को राजभाषा घोषित किया गया था तो हिंदी को राजभाषा संविधान के भाग 17 के अनुच्छेद 343 में जो है हिंदी को राजभाषा घोषित किया गया। लेकिन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 351 में उल्लेख मिलता है कि हिंदी का विकास करना भारत सरकार का दायित्व है। पहला विश्व हिंदी सम्मेलन किस वर्ष संपन्न हुआ था? जी हाँ, पहला विश्व हिंदी सम्मेलन 1975। पहला विश्व हिंदी सम्मेलन 10 जनवरी से 14 जनवरी तक 1975 में नागपुर में आयोजित हुआ था। राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वर्धा के सहयोग से यह ऐतिहासिक कार्यक्रम संपन्न हुआ। अगला है, जनसंख्या माध्यमों का सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। पक्षियों पर पड़ता है, पशुओं पर, सभी प्राणियों पर या लोगों पर पड़ता है। तो जनसंख्या के माध्यमों का सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव किस पर पड़ता है? पक्षियों पर, पशुओं पर, सभी प्राणियों पर या लोगों पर पड़ता है। यह आपको कमेंट करके बताना है, मॉक क्वेश्चन दे रहे हैं। और इसके पहले का हमने जो आपको बताया है कि जी हाँ, इस प्रश्न का आपको बताना है कि तमिल इसमें सही है कि नहीं है। इस पर खोजबीन हम भी करते हैं, कमेंट बॉक्स में अवश्य आप लोग बताइएगा। बाकी सेवन पी एम में हमारी लाइव क्लास होती है पेडागॉजी की, और जो पहले पार्ट है जल्दी हमारा उसका भी लाइव क्लास होने वाला है। जो पहले पार्ट आपका 30 नंबर का आना है उसका भी हम प्रैक्टिस सेट और अभ्यास करने वाले हैं। तो सभी लोग ज्वाइन कीजिए सेवन पी एम की क्लास। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।